दिल्ली के CM अर्विन केजवाल ने प्रेस कॉंफरेंस कर मुफ्त सुविधा को लेकर PM मोधी पर पलटवार किया है उन्होंने कहा कि हम सरकारी स्कूलों में 18 लाग बच्चों को अच्छी सिक्षा दे रहे हैं इतिहास में पहली बार 99 फीसिदी का रिजल्ट आया है केज जिवाल ने कहा कि फरिष्ट योजना से 13,000 लोगों की जान बचाई गई केज जिवाल ने कहा मुझ पर आरोप लगाये जा रहे हैं कि केज जिवाल फ्री रेवडी बाट रहा है मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ क्या मैं गलत कर रहा हूँ गरीब और अमीर क्लास के बच्चों को शानदार और फ्री सिक्षा दे रहा हूँ लोग बताए क्या मैं रेवडी बाट रहा हूँ या देश की नीव रख रहा हूँ मुझे पर आरोप लगाए जा रहा है य। कि केजडरीवाल फ्री की रेवडी अब आट रहा है केजडरी वाल फ्री भीज दे रहा हूँ मुझे भध्धी बध्धी गालिया दी जा रही है मेरा मजाक उडाये जा रहा है आज मैं देश के लोगों से पूछना चाता हूं कि मैं क्या गलत कर रहा हूं दिल्ली के गरीबों के बच्चे मिडल क्लास के बच्चों को मैं सरकारी स्कूलों में शानदार शिक्षा दे रहा हूं लेकिन फ्री में शिक्षा दे रहा हूं मैं लोगों से पूछना चाता हूँ कि क्या मैं फ्री की रेवडियां बाट रहा हूँ या देश की नीव रख रहा हूँ दिल्ली के सरकारी स्कूलों में 18 लाख बच्चे पढ़ते हैं इन 18 लाख बच्चों का भविश अंदकार में था अभी तक हमारी सरकार बनी थी उसके पहले जैसे देश भर में सरकारी स्कूलों का बेडा गर कै देश भर में सरकारी स्कूलों की बुरी हालत है वैसी दिल्ली के सरकारी स्कूलों के हालत थी पढ़ाई होती नहीं थी, सरकारी सारे स्कूल तूटे फूटे पढ़े थे, दिवारें तूटे हुई थी, छतें चूरे थी, ब्लैक बोर्ड था नहीं, डेस्क नहीं थे, नीचे बैठे रहते थे बच्चे, उनके कोई पढ़ाई नहीं होती थी, अच्छा कर दिया, अगर मैं इन बच्चों को अच्छी शांदार शिक्षा दे रहा हूं, लेकिन फ्री में दे रहा हूं, तो मैं क्या गुना कर रहा हूं, सरकारी स्कूलों में पहली बार, आजादी के बाद से पहली बार, 75 साल में पहली बार, 99 प्रतिशत से ज्यादा नतीज़े आए हैं, मैं अगर अपनी बढ़ाई खुद करूँ तो कहा जाएगा कि केज रिवल खुद अपनी बढ़ाई कर रहा है, लेकिन नतीज़े 99 प्रति स्कूलों में भरती हुए है यह कोई छोटी बात नहीं है आज गरीबों के बच्चे आयटी के अंदर computer mechanical engineering की पढ़ाई पढ़ रहे हैं नीट के paper pass करके doctor की पढ़ाई पढ़ रहे हैं एक लड़का है गगन उसके पिता जी cardboard बनाने गत्य के डिब्बे बनाने की factory में मजदूरी का काम करते हैं करोना में वह नवकरी भी छुट गई पंद्रह हजार रुपे महीने कमाया करते थे आज गगन का admission आयटी धनबाद में computer engineering में हुआ है उससे पूछ के देखिए कि क्या केजरी वाल फ्री की रेवडिया बाट रहा है या देश का भविष्य बना रहा है ऐसे हजारों बच्चे हैं जिनका भविष्य आज सुनेरा हुए सुनेरा किया हम लोगों ने ये काम 1947 में होजाना था चीजह था जो आज हम कर रहे हैं आच हम लोग देश की नीव रक रही है ये रेवडी नहीं है यह देश की नीव कि में एक एक इंत रख रहे हैं हम लोग है आज दिल्ली के सरकारी अस्पित the Allem hra मgon शांदार कर दिये दिल्ले में शांदार महला क्लिनिक बना यह जिनकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है, पूरी दुनिया के अंदर दिल्ली एक वो चुनिंदा शहर है, जहां पे दिल्ली की दो करोड जनसंख्या, एक एक आदमी का इलाज मुफ्त है, एक एक आदमी का, दो करोड लोग रहते हैं दिल्ली में, एक एक आदमी का इ यॉलाज मुफ्त है। च commencement मे pledge like कि अमीरी निल्पोंओ कि पूछते कि कौन सी जातका क्यों ध्रमका अमीर गरीब आदमियां औरत चोटां बड़ाए है। कि जो भी आदमियां हर एक का इलाज मुफ्त है तीसलाख चालिसलाख पचासलाख रूपय कभी अगर उसका operation का खर्चा आएगा उसकी सारी दवाईयां उसके सारे टेस्ट उसके सारे अस्पताल हो चाहे कितना भी महंगा अस्पताल क्यों उसे उठाके यह नहीं सोचना कि में कभी मेरे उसे नियरस अस्पताल में ले जाएए उस आदमी को ठीक करने का सारा खर्चा दिल्ली सरकार देती है फरिष्टे स्कीम कहते हैं हमें से 13,000 से जादा लोगों की जान बचा चुके हैं अभी तक हम इन 13,000 लोगों के परिवार वालों से पूछे कि क्या केजरिवाल फ्री की रेवडियां बाट रहा है या पुन्य का का काम कर रहा है धर्म का का काम कर रहा है आज दिल्ली के एक परिवार को हम फ्री बिजली दे रहे हैं 200 विजली फ्री दे रहे हैं पंजाब में हमने 300 विजली फ्री देनी चालू किया यह कहते हैं के जिवाल फ्री में बिजली क्यों दे रहा है मैं इनसे पूछना चाहता हूं तुम्हारे मंत्रियों को कितनी फ्री में बिजली मिलती ह तुम्हारे मंत्रियों को 4-4-5-5-1000 यूनिट तुम लोगों को 4-4-5-5-1000 यूनिट बिजली फ्री मिलती है तब ठीक है लेकिन गरीब जनता को अगर मैंने 200-300 यूनिट बिजली फ्री दे दी तो तुम्हें बड़ी तकलीफ होती है आज दिल्ली के अंदर हमने फ्री में सब कुछ फ्री कर दिया टेस्ट फ्री कर दिया इलाज फ्री कर दिया लेकिन हमारा मकसद है कि कोई बिमारी नहीं पढ़ना चाहिए उनको योगा सिखाते हैं लोग 17,000 लोगों को हम योगा सिखा रहे हैं डेली फ्री में योगा टीचर भेज रहे हैं बताईए क्या गलत कर रहे हैं अगर कभी भगवान ने चाहा तो पूरे देश के एक-एक बच्चे को हम फ्री की शिक्षा देंगे अच्छी शिक्षा देंगे शांदार शिक्षा देंगे देश के एक-एक व्यक्ति को हम अच्छा इलाज देंगे फ्री का इलाज देंगे शांदार इलाज यह काम 1947 में 1950 में हो जाना चाहिए था और जब तक हम अपने देश की नीव नी रखेंगे जब तक हमारी नीव मजबूत नी होगी तब तक भारत दुनिया का नंबर देश नववन देश नहीं बन सकता हम भारत के अंदर केपेबिलिटी है केपैसिटी है आगे बढ़ने की लेकिन उसके लिए हमें एक इमानदा राजनीती की ज़रूर पढ़ेगे सब इस्वे वर्ष में आपके लोग पुरे समाचार पत्र इंडिया दर्पन का परवी आपके इसके रहें अपने शित्र ख़बरे को और अधिक खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल दैनिक इंडिया दर्पन को अभी सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले कर द contemplराण थीर के दिएvit प्रवी आप walking, सक है प्रवारे हमेशन प्रवांब को अारें भापफया है नहीं में भापके ज्सक्राइब जस्तुराव हमुट्यू आप में हम झाले, चैने खब consistent खड़र सब्सक्षर स्वाफ ए से विएशआ कर च्हाईब झाल